Hey, welcome back to the Advocate Raaj Rathore YouTube channel. I am your host Advocate Raaj Rathore. Friends, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं रूल और guidelines के बीच के बेसिक डिफरेंस की, और हम बात करने वाले हैं कि आखिर रूल और guidelines दोनों का जो है फ़र्क क्या होता है। जहाँ कहीं भी रूल होता है तो उसका क्या मतलब होता है और जहाँ कहीं भी guidelines होती हैं तो उसका क्या मतलब होता है, और कैसे रूल और guidelines हमें लीगली इफेक्ट करते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। So friends, let's start with rules और जानते हैं रूल क्या होते हैं। फ्रेंड्स, बहुत सारे कानून हमारे देश में हैं, अलग अलग देशों में बहुत सारे कानून होते हैं, बहुत सारे जो है rules एक्ट बनाए हुए होते हैं। वो कानून जो है एक्चुअल में रूल होते हैं। उन कानूनों का पालन करना ही जो है ज़रूरी होता है, मैंडेटरी होता है, मतलब आपको उन कानूनों का पालन करना ही होता है। जैसे कि हमारे देश में ये रूल है कि हम भारतीय झंडा का सम्मान करना चाहिए, हमें भारतीय झंडे का अपमान नहीं करना चाहिए। अगर आप भारतीय झंडे का अपमान करते हैं तो आपको जेल हो सकती है और आपके ऊपर सेडिशन के चार्जेस भी लग सकते हैं। तो ये क्या है, एक तरीके का रूल है, इस्टेब्लिश बाय लॉ है। बेसिकली सिंपल अगर छोटे शब्दों में बात करें तो रूल का मतलब ये होता है कि कानून जो होता है वो एक्चुअल में रूल होता है, रूल ही कानून है। ये दोनों एक दूसरे के सिंबॉलिक है, मतलब एक दूसरे से डिपेंड करते हैं एक दूसरे के ऊपर। कोई भी चीज़ जो है सबसे पहले संज्ञान में ली जाती है, फिर वो, वो बताया जाता है। जैसे कि डिसरिस्पेक्ट करना नेशनल फ्लैग की, तो ये कानूनन अपराध है। तो ये जो चीज़ है ये रूल है कि डिसरिस्पेक्ट करना नेशनल फ्लैग की ये कानूनन अपराध है। अगर कोई व्यक्ति ऐसा करता है, यानी कि वो उस इस रूल को तोड़ता है, इस रूल को भंग करता है, तो उसके ऊपर कानूनी कार्रवाई की जाती है, ये रूल होता है। अब बात करते हैं कि आखिर guidelines क्या होती हैं और guidelines रूल से अलग कैसे होती हैं। तो फ्रेंड्स, अभी आपने जाना कि rules क्या होते हैं, कैसे रूल को ब्रेक करता है कोई तो उसको कैसे पनिशमेंट वगैरह मिलती है। तो अब बात करते हैं guidelines की, और guidelines के बारे में ये जानते हैं कि आखिर रूल और guidelines में फ़र्क क्या होता है। फ्रेंड्स, एक एग्जाम्पल के थ्रू मैं आपको guidelines को बताना चाहूँगा। जैसे कि एक नैतिक बात है कि आपको हमेशा सच बोलना चाहिए। ये कहीं लिखा हुआ तो नहीं है, ना ही कोई रूल है, लेकिन अब आपको सच बोलना चाहिए, ये एक guidelines है। ये आपको गाइड करके बताया गया है कि आपको हमेशा सच बोलना ही है, आपको सच बोलना चाहिए। अगर आप बोलते हैं तो अच्छी बात है, नहीं बोलते हैं तो भी ठीक है, कोई ज़्यादा फर्क पड़ने वाला नहीं है। तो ये है guidelines. फ्रेंड्स, रूल को जो है पालन करना, रूल का जो है ओबे करना रूल को बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। आप उसको डिसओबे करते हैं तो आपको सज़ा मिलती है, लेकिन guidelines का पालन करना, guidelines को ओबे करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी नहीं है। अगर आप guidelines का पालन नहीं भी करते हैं तो भी चलता है, लेकिन आप guidelines का पालन कर, करना चाहिए आपको। ये एक तरह का मोरल जो है आपका कर्तव्य होता है, आपकी ड्यूटी होती है। तो ये होता है guidelines और रूल, ये होता है रूल। आपने दोनों में समझ लिया होगा। फ्रेंड्स, मोटा मोटी अगर बात करें तो रूल को जो है फॉलो करना ही होता है, आपके पास कोई ऑप्शन नहीं है रूल को नेगलेक्ट करने का। अगर आप नेगलेक्ट करते हैं तो लीगली आप दोषी होते हैं, लीगली आप बाउंड होते हैं पनिशमेंट के लिए। फ्रेंड्स, अगर आप guidelines का फॉलो करते हैं तो ठीक है, नहीं करते हैं तो भी ठीक है, लेकिन ये आपकी मोरल ड्यूटी बनती है कि आप guidelines को फॉलो करें। तो ये रूल और guidelines के बीच का बेसिक डिफरेंस होता है। तो फ्रेंड्स, I hope आपको हमारा शॉर्ट वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा। नए हैं आप हमारे चैनल पे तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। Thank you so much for watching.